करनाचक में कॉंग्रेस की जीत स्थानिय मुद्धों और एक जुट नेतर तुव का प्रणाम है क्या 2023 में करनाचक की जीत कॉंग्रेस के पुनर उद्धार की शुरुवार हो क्या स्थानिय मुद्धों पर ध्यान देना और एक जुट नेतर तुव प्रदान करना उनकी सफलता का मंत्र बन सकता है आये इस जीत के पीछे की रणनिती और इसके भविशे पर एक नज़र दाते हैं 2023 में करनाचक में कॉंग्रेस की जीत नहीं पार्टी के लिए नहीं उमीदे जगाई सधर्मया और डिके शिव कुमार के निर्तिर्तों में पार्टी ने भाजपा को मात देते हुए राज्य में सरकार बनाई पांच वादों के साथ स्थानी अमुद्दों पर फोकस करना उनकी सफलता का महत्वकून कारण बना लेकिन क्या इसी रणनिती को इस बार भी अपनाया जा सकता है और क्या ये वोटरों के बीच सही तालमिल बिचा पाईगी नमस्कार आप देख रहे हैं एयर नीर्स के लिए सबसे अच्छा मौका स्थानी अमुद्दों पर फिर से फोकस करने मी ही है टिकट वित्रन हमेशा एक जटल प्रक्रिया रही है एसबार भी कई राज्य मंत्रियों और विधायकों का चुनाव लड़ने से इगार करना चिंता का विशय है क्या ये राज्य कॉंग्रेस नेताओं की सब्ता से दूर जाने की अनिच्छा को दर्शाता है इस जटल प्रक्रिया के बावजूद कॉंग्रेस को अपने नेताओं की अनिच्छा को दूर करने और एक मजबूत उमीदवार सुची तयार करने की चुनावती का सामना करना कर रहा है ये ना केवल उनके आंत्रिक संगठना आत्मक सनंचना की परिक्षा है बलकि ये भी दर्शाता है कि कैसे वे अपने नेताओं को एक साजह लक्षे के लिए एक जूट कर सकते हैं करनाचक के मद्दाताओं ने अतीत में दिखाया है कि लोकसभा चुनावों में वेराश्ट्रिय मुद्दों पर अपना वूट देती है कॉंग्रेस को इस प्रवर्ती को उलटने की जरूरत है अगर वो भाजपा में सेंध लगाना चाहती है इसके लिए उन्हें भाजपा के राजजस्तरिय निर्तिर्तु अपर सतत ध्यान किंद्रित करने और कुछ बैठे भाजपा सांसुदों के खिलाफ असंतोश का लाब उचाने की अवशक्ता होगी हाला कि 2023 करनाचक में कॉंग्रेस की जीत ने राज्य की राजनीती में एक नए दिशा नर्धारित की अगामी चुनावों में पार्टी को अपने राजनीती को और ज्यादा सुक्षिनता से लागू करने और वोटरों के बीच अपनी पकड को मजबूत करने की चुनावती होगी इसके लिए उन्हेना केवल राज्य के मुद्धों पर बलकी राज्य के मुद्धों पर भी अपनी नितियों को स्पस्ट करना होगा हमारी अगली वीडियो में हम करनाचती राजनीती में इस जीत के प्रभाव और भारतिय राजनीती में इसके संभावित परिनामू पर चर्चा करेंगे क्या कॉंग्रेस अपनी इस जीत को एक बड़ी राजनीतिक शक्ती में बदल पाएगी इस पर गहन विसलेशन के साथ हम अपको अगली बार मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार आप देख रहे थे एर नीज